नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? परमानेंट गवर्नमेंट टीचर्स वैकेंसियाँ 2020। हाँ जी दोस्तों, रेगुलर बेसिस की PGT TGT teachers के काफ़ी सारे अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए recruitment आ गई है। इनके लिए ऑनलाइन आपको आवेदन करना होगा और यहाँ Principal की भी वैकेंसियाँ हैं। इसके साथ साथ पीईटी फिजिकल एजुकेशन teachers की भी यहाँ अच्छी खासी पोस्ट हैं। तो इनके बारे में बिल्कुल विस्तार से सारी जानकारी आपको इनके डिटेल्ड नोटिफिकेशन और ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से हम इस वीडियो में प्रोवाइड कराने जा रहे हैं। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और teachers की recruitment से जुड़ी हुई सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। आप हमारे Facebook group को भी ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे भी हम आपको इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्रोवाइड कराते हैं। तो ठीक है, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। देख लेते हैं कहाँ से recruitment आ रही है, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है इन पदों के लिए। सबसे पहले पदों का विवरण देखिए। Principal की टोटल वैकेंसी 144 है, TGT इंग्लिश की पैंसठ, TGT एसएसटी की सतानवे, TGT ओडिया 48, मैथमेटिक्स की चौवन, साइंस की बावन, पीईटी फिजिकल एजुकेशन टीचर की तिहत्तर, कंप्यूटर टीचर की 40। इसके बाद PGT की वैकेंसियां आ गई हैं, इंग्लिश 27, फिजिक्स 43, केमिस्ट्री 36, बायोलॉजी 22, मैथमेटिक्स की 36। तो टोटल 737 वैकेंसियां निकाली गई हैं किन की तरफ से। ये देखिए, ये है ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे क्लिक करके आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं और यहाँ क्लिक करके आप इसका डिटेल्ड नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट देखिए oav.edu.in। तो ओडिशा Adarsha Vidyalaya Sangathan की तरफ से ये recruitment आ रही है। 23/11/2020 रात शाम 5 बजे तक आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं और 22/10/2020 से ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। अब देख लेते हैं सैलरी। Principal के लिए स्टार्टिंग सैलरी सड़सठ हजार सात सौ, PGT के लिए सैंतालीस हजार छह सौ है और TGT के जहां तक बात है चौवालीस हजार नौ सौ सैलरी है। पीईटी के लिए पैंतीस हजार चार सौ और कंप्यूटर टीचर की जो वैकेंसियां हैं वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की हैं, रेगुलर बेसिस की नहीं है। सैलरी सत्रह हजार तीन सौ अस्सी रुपये पर मंथ आपको मिल जाएगी। अब देख लीजिए एलिजिबिलिटी। कोई भी भारत का नागरिक जिनका दिमाग सही हो वो इन पदों के लिए आवेदन कर सकता है। और जहां तक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात है, सबसे ऊपर ही एक कंडीशन लगा दी गई है, the candidate must have M I L Odia up to M E standard. तो टेंथ क्लास तक आपने Odia, M I L Odia, modern Indian language Odia जरूर से जरूर पढ़ी हो। पर यहाँ पे भी आपको छूट मिल सकती है। ये देखिए, the candidate who have not passed Odia up to M E standard can apply but they have to pass the examination Odia up to ME standard conducted by BSE Odia Cuttack within 3 years from the date of joining. अगर आपके पास ये एग्जाम क्लियर नहीं है आपका तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, पर कंडीशन ये है ज्वाइनिंग के 3 साल के अंदर अंदर आपको ये पेपर क्लियर करना होगा ओडिया लैंग्वेज का।
और इसी के साथ साथ आपका ओ टेट पेपर टू या फिर सी टेट का पेपर टू क्लियर होना भी आवश्यक है अगर आप आवेदन कर रहे हैं TGT Odia, TGT English, TGT math, TGT science या TGT एसएसटी के लिए, तो ये ध्यान रखिएगा। सी टेट या ओ टेट क्लियर होना आवश्यक है, ओडिया लैंग्वेज आपको आनी जरूरी है। और उसी के साथ साथ बाकी तो सेम है, TGT के लिए कंसर्न सब्जेक्ट में आपने ग्रेजुएशन कर रखी हो और उसी के साथ साथ B.Ed की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। PGT की जहां तक बात है, कंसर्न सब्जेक्ट में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी हो और उसी के साथ साथ B.Ed की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। और सब्जेक्ट भी यहाँ दे दिए गए हैं, TGT इंग्लिश के लिए ग्रेजुएशन में कौन से सब्जेक्ट होने चाहिए, TGT ओडिया के लिए कौन से, तो आप ये देख लीजिएगा इस पीडीएफ में। वीडियो ज़्यादा लंबा करने का कोई फायदा नहीं है, ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा, Facebook group पे भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखा दी है, वहां पे ये अवेलेबल है। बाकी अब देख लेते हैं इनके लिए क्या एप्लीकेशन फीस निर्धारित की गई है। ये देखिए एग्जामिनेशन के सिटीज दे दिए गए हैं, इन इन शहरों में ये एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। जहां तक एज लिमिट की बात है, Principal के लिए मिनिमम एज बत्तीस, मैक्सिमम पचास साल है। कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको अपर एज लिमिट में छूट मिल जाएगी। Principal से अलावा बाकी वैकेंसियां हैं उनके लिए मिनिमम एज इक्कीस, मैक्सिमम बत्तीस, कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको अपर एज लिमिट में छूट मिल जाएगी। और जहां तक एप्लीकेशन फीस की बात है, Principal के लिए पंद्रह सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है और हज़ार रुपये एप्लीकेशन फीस है S C, S T, P W D category के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। बाकी की जो वैकेंसियां बच गई हैं उनके लिए एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फीस है और सात सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए। ऑनलाइन ही आपको एप्लीकेशन फीस भी जमा करानी होगी। और जहां तक ऑफिशियल वेबसाइट की बात है, एक बार आप फिर से देख लीजिए, ये है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट O A V dot E D U dot in. यहीं पे होम पेज पे ही आपको लिंक मिल जाएगा ऑनलाइन अप्लाई करने का। तो ठीक है दोस्तों, शॉर्ट में सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी गई है। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।